नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे अनेकार्थक शब्द। अनेकार्थक शब्द किसे कहते हैं? दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले देखिए उत्तर शब्द। हमने देखा उत्तर शब्द। उत्तर शब्द को हम क्या कहते हैं? जवाब। इसका एक अर्थ क्या है? जवाब। दूसरा, हम उत्तर दिशा को भी उत्तर कहते हैं। तीसरा, उत्तर का अर्थ है पीछे। जब हम समास पढ़ते हैं तो पूर्व पद, उत्तर पद पढ़ते हैं, वहाँ उत्तर का मतलब क्या है? पीछे वाला पद। तो देखिए दोस्तों, यहाँ शब्द एक ही है लेकिन उसके अर्थ एक से ज़्यादा हैं, तो इसीलिए उत्तर क्या हो गया? अनेकार्थक शब्द। जिसके कई अर्थ होते हैं वो होता है अनेकार्थक शब्द। जिन शब्दों के अनेक अर्थ होते हैं वे अनेकार्थक शब्द कहलाते हैं। जैसे तात शब्द के कई अर्थ होते हैं। तात के अर्थ होते पिता, पूज्य, भाई, मित्र। इसी तरह और भी कई शब्द हैं जिनके अनेकार्थी शब्द होते हैं। देखिए जीवन, जल को भी जीवन कहते हैं, प्राण, वायु, पुत्र, परमात्मा, ये सभी जीवन के अर्थ हैं। तनु शब्द के अर्थ हैं पतला, सुंदर, कोमल। अज, अज का अर्थ होगा शिव, ब्रह्मा, बकरा, दशरथ के पिता। ये सारे शब्द इन शब्दों के अर्थ हैं। अर्थ का अर्थ क्या होगा? कारण, धन, प्रयोजन। अर्थ को हम धन भी कहते हैं और इसका अर्थ यह है मतलब उसका मतलब। कारण भी कहते हैं, प्रयोजन भी। अंतर, अंतर के अर्थ हैं अवकाश, आकाश, मध्य, अवधि, व्यवधान। कर, हाथी की सूंड को भी कहते हैं, टैक्स को भी कर कहते हैं, किरण को भी कर कहते हैं और हाथ को भी कर कहते हैं। काम, काम के अर्थ है कामदेव, पेशा, धंधा, कार्य। काल शब्द, इसके अर्थ है समय, यमराज और मृत्यु। कृष्ण के अर्थ है वासुदेव पुत्र श्री कृष्ण, काला और कृष्ण पक्ष। अक्षर के अर्थ है विष्णु, नाश रहित, वर्ण, ब्रह्मा। अंक, अंक का अर्थ होगा गोद, परिच्छेद, भाग, नाटक का एक भाग, संख्या। अग्र, अग्र शब्द के अर्थ होंगे मुख्य, श्रेष्ठ, पहले, आगे। द्विज, द्विज शब्द का अर्थ होगा पक्षी, ब्राह्मण, चंद्रमा, दांत।
आप देख रहे हैं दोस्तों कि शब्द एक है, लेकिन उनके अर्थ बहुत सारे हैं। दंड दंड का अर्थ सजा, एक व्यायाम भी होता है दंड, डंडा, डंठल। अंबर शब्द के भी बहुत सारे अर्थ हैं। अंबर, आकाश, वस्त्र, परिधि, एक सुगंधित द्रव्य, अनंत। अनंत का अर्थ होगा अंतहीन, शेषनाग को, आकाश, विष्णु। ये सभी अनंत के अर्थ हैं। चपला, चंचल, स्त्री को भी चपला बोलते हैं। चपला का एक अर्थ लक्ष्मी भी है और चपला हम बिजली को भी बोलते हैं। गुरु, शिक्षक, किसी भारी चीज़ को भी हम बोल देते हैं कि वो जो भारी है उसे गुरु बोल सकते हैं। बड़ा भी गुरु का ही एक अर्थ है। सर का अर्थ है तालाब, पानी, अमृत, दूध, गंगा। फल, भोल, भाले की नोक, परिणाम, लाभ, प्रयोजन। ये सारे अर्थ किसके हैं? फल के। कई बार हम कह देते हैं कि भाई तुम्हें इसका फल मिलेगा, मतलब इसका लाभ मिलेगा। फल, परिणाम, किसी चीज़ का परिणाम होना, भाले की नोक को भी फल कहते हैं। दोस्तों इसी तरह के बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनके अर्थ अनेक हैं और जिनके अर्थ अनेक होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? anekarthi shabd. दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए इस वीडियो को ध्यान से देखिए और इन्हें याद करने की कोशिश कीजिए। धन्यवाद।